रविवार को गुजरात के सूरत में प्राकृतिक खेती सम्मेलन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संबोधित किया। उन्होंने वीडियो कांफ्रेंस के जरिए कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस मौके पर सीएम भूपेंद्र पटेल और राज्यपाल आचार्य देवव्रत भी मौजूद रहे। गुजरात के सूरत में आयोजित इस कार्यक्रम में प्राकृतिक खेती से कामयाब होने वाले हजारों किसान और अन्य हितधारक भी शामिल हुए। आपको बता दें कि सूरत के इकतालीस हजार से ज्यादा किसानों को प्रशिक्षण दिया गया था। संबोधन में pm modi ने कहा, सूरत में हर गांव पंचायत में 75 किसानों का चयन करने के लिए ग्राम समिति, तालुका समिति और जिला समिति बनाई गई है। pm modi ने कहा, अगर किसान आगे बढ़ेगा तो कृषि उन्नत और समृद्ध होगी, वैसे वैसे देश भी आगे बढ़ेगा। प्राकृतिक खेती से मिट्टी की क्वालिटी और उत्पादकता बढ़ती है। सुनिए संबोधन में pm modi ने क्या कहा।
जानकार कहते हैं कि गोबर हो, गोमूत्र हो, इससे आप ऐसा समाधान तैयार कर सकते हैं जो फसल की रक्षा भी करेगा और उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाएगा। बीज से लेकर मिट्टी तक सबका इलाज आप प्राकृतिक तरीके से कर सकते हैं। इस खेती में ना तो खाद पर खर्च करना है, ना कीटनाशक पर। इसमें सिंचाई की आवश्यकता भी कम होती है और बाढ़ सूखे से निपटने में भी ये सक्षम होती है। चाहे कम सिंचाई वाली जमीन हो या फिर अधिक पानी वाली भूमि, प्राकृतिक खेती से किसान साल में कई फसलें ले सकता है।
प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए देश में गंगा के किनारे अलग से अभियान चलाया जा रहा है, कॉरिडोर बनाया जा रहा है। प्राकृतिक खेती की उपजों की बाजार में भी मांग बढ़ी है। pm modi ने कहा कि जो लोग ये कहते थे कि गांव में बदलाव लाना आसान नहीं है, उन लोगों को डिजिटल इंडिया मिशन की वजह से जवाब मिला है। डिजिटल इंडिया मिशन ने सफलता हासिल की है। अब तो गांव बदलाव का नेतृत्व करते हैं। स्वामी रामकृष्ण परमहंस को याद करते हुए pm modi ने कहा, स्वामी रामकृष्ण ऐसे संत थे जिन्होंने मां काली का साक्षात्कार किया था।
स्वामी रामकृष्ण परमहंस एक ऐसे संत थे जिन्होंने मां काली का स्पष्ट साक्षात्कार किया था, जिन्होंने मां काली के चरणों में अपना सर्वस्व समर्पित कर दिया था। वो कहते थे, ये संपूर्ण जगत, ये चराचर सब कुछ मां की चेतना से व्याप्त है।
यही चेतना बंगाल की काली पूजा में दिखती है। यही चेतना बंगाल और पूरे भारत की आस्था में दिखती है।
इसके अलावा नेचुरल फार्मिंग कॉन्क्लेव के दौरान PM modi ने कहा, प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए आज देश में गंगा के किनारे अलग से अभियान चलाया जा रहा है, कॉरिडोर बनाया जा रहा है। प्राकृतिक खेती की उपजों की बाजार में अलग से मांग होती है और उसकी कीमत भी ज्यादा मिलती है। इस योजना के तहत तीस हजार क्लस्टर बनाए गए हैं। देश की करीब दस लाख हेक्टेयर जमीन कवर की जाएगी। हमने प्राकृतिक खेती के सांस्कृतिक, सामाजिक और इकोलॉजी से जुड़े प्रभावों को देखते हुए इसे नमामि गंगे परियोजना से भी जोड़ा है। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।